इस डीएलडी के लैब वीक 11 वीडियो वन में हम लोग टू बिट कंपैरेटर कैसे कंस्ट्रक्ट होता है उसके बारे में देखेंगे और उसके बारे में उसको समझने की कोशिश करेंगे। तो class two bit magnitude comparator की सबसे पहले जो हमारी कंस्ट्रक्शन होती है उसमें हमें कुछ इस तरह का सिस्टम जो है वो सिनेरियो जो है वो जनरेट करना पड़ता है। तो क्लास हमें पता है कि टू बिट कंपैरेटर जो होते हैं, इसमें हमने दो बिट्स हमारी टेक पार्ट कर रही होती हैं A and B. A and A की भी हमारे पास ए ज़ीरो और ए वन होती है क्लासिफिकेशन और बी की भी हमारे पास बी ज़ीरो और बी वन क्लासिफिकेशन रिस्पेक्टिवली हमारे पास कंस्ट्रक्ट हुई हुई होती है। तो क्लास इस तरह की क्लासिफिकेशन में ये हमारे पास जो है जनरेट करते हैं और हमारे पास वर्क करते हैं। इन दोनों को वर्क कराने के लिए हमने टू बिट कंपैरेटर कंस्ट्रक्ट करना होता है। टू बिट कंपैरेटर कंस्ट्रक्ट करने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए होती हैं वो बेसिक लॉजिकल गेट्स ही होते हैं, जो हम आगे देखेंगे हमने जो सॉफ्टवेयर में अपने किस तरह उनको जज किया और किस तरह उस पर काम किया है। तो क्लास सबसे पहले हम टू बिट कंपैरेटर बनाने के लिए हमारे पास वही जो तीन कंडीशंस हमने जस्टिफाई करनी होती हैं। सबसे पहली कंडीशन जो हम सपोज़ कर लेते हैं जो हमने जस्टिफाई करनी है वो that is A is greater than B, जिसमें ए बी से बड़ा होगा तो हमारे पास क्या वैल्यू जनरेट होगी हमने वो देखनी है। उसके बाद जो हमारे पास वैल्यू जो बन जाती है वो that is A is equal to B. इसमें हमने ये जज करना है कि जो हमारा ए की बिट्स हैं वो बी के बराबर हैं, यानी कि A is equal to B अगर एक तरफ ज़ीरो ज़ीरो है तो दूसरी तरफ भी ज़ीरो ज़ीरो होने चाहिए, अगर एक तरफ वन ज़ीरो है तो दूसरी तरफ भी वन ज़ीरो होना चाहिए, और अगर एक तरफ दोनों वन वन हैं तो दूसरी तरफ भी हमारे पास वन वन होने चाहिए। तो इस चीज़ को जस्टिफाई करने के लिए हमने ये आप देख सकते हैं हमने एक्स और गेट लगाए हैं और इनको फिर आगे नॉर किया है। इस तरह हमारे पास एक तीसरी कंडीशन भी बनती है जिसमें हमने ये प्रूव करना है कि A is less than B। उस कंडीशन को प्रूव करने के लिए हमने जो आप कर्सर पे देख सकते हैं हमारे पास हमने ये इक्वेशन प्रूव की है जिसमें हमने टू बिट कंपैरेटर को जो है वो जस्टिफाई किया है, कंस्ट्रक्ट किया है। तो इस तरह हमने एक ये फार्मूलाइज चीज़ कर ली जिसमें हम कंपैरेटर को कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। तो क्लास तरह हम देखते चलें, हमारे पास ये एक सर्किट इवॉल्व हुआ है जिससे हमने टू बिट कंपैरेटर को कंस्ट्रक्ट करना है। टू बिट कंपैरेटर को कंस्ट्रक्ट करने के लिए हमने ये सर्किट जो है वो इवॉल्व कराना है। ये सर्किट इवॉल्व हो जाएगा तो हमारे पास टू बिट कंपैरेटर जो है वो कंस्ट्रक्ट हो जाएगा।
तो टू बिट कंपैरेटर को कंस्ट्रक्ट करने के लिए हमारे पास ये सर्किट जो है वो इवॉल्व होना चाहिए, जिसमें जिससे हम टू बिट कंपैरेटर कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। इसमें हम देख सकते हैं कि हमने हमारे पास ए और बी दो बिट्स टेक पार्ट कर रही हैं और इन दोनों की ए ज़ीरो और ए वन इसको टू बिट कंपैरेटर बना रही हैं। इसके साथ हमारे पास बी वन और बी ज़ीरो है जो कि इसको टू बिट कंपैरेटर बना बी की टू बिट्स हैं और ए की टू बिट्स हैं, तो हमारे पास टोटल टू बिट कंपैरेटर है जिसमें दोनों बिट्स टेक पार्ट करेंगी और इन दोनों की टेक पार्ट से हम यहाँ पे डिसाइड कर लेंगे विद द लॉजिक प्रोब। तो उस तरह हम इसका टू बिट कंपैरेटर बनाएंगे। तो इस तरह क्लास हम चलते हैं हमारे इसमें प्रोटियस विंडो हमारे पास ओपन हो गई है। हमने सेम जो है ये सर्किट यहाँ पे कंस्ट्रक्ट किया है प्रोटियस की विंडो में। इसमें हम आपको क्लास पता है कि हम हमें जो जो चीज़ें चाहिए होती हैं वो हम पी पे क्लिक करते हैं तो हमारे पास ये विंडो ओपन हो जाती है। इसमें हम लॉजिक टॉगल लिखते हैं तो हमारे पास ये लॉजिक टॉगल आ जाती है जहाँ से हम इसको लॉजिक दे सकते हैं। लॉजिक को चेक करने के लिए हम लॉजिक प्रोब यहाँ से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं बाय टाइपिंग। मैंने ये बिग वाली ले ली। इस तरह फिर मुझे नॉट गेट चाहिए थे, नॉट गेट मैं यहाँ से एक्सट्रैक्ट कर लूँगा। मेरे पास ओपन हो गई नॉट गेट, मैंने यहाँ पर टाइप किया तो मेरे पास ये वाला नॉट गेट मैं ये वाला ले लूँगा। इस तरह मुझे नैंड गेट चाहिए। बाय फास्ट टाइपिंग हम यहाँ से ये सारे जो हमारे गे, गेट्स हैं जो हमें चाहिए होंगे फॉर आर सिस्टम वो हम यहाँ से एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। तो इसमें क्लास हमारे पास ये टू इनपुट्स वाला नैंड गेट भी है एंड थ्री इनपुट्स वाला नैंड गेट भी हमें यहाँ से एक्सट्रैक्ट हो जाएगा। इसी तरह फिर हमें नॉर गेट भी चाहिए। नॉर गेट भी हम यहाँ पे टाइप एन ओ आर टाइप करके तो हमारे पास नॉर गेट की भी एक विंडो ओपन हो जाएगी। ये नॉर गेट मैंने लिखा तो हम यहाँ से नॉर गेट टू इनपुट वाला बआसानी एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। इस तरह एक्स और गेट भी हम यहाँ से एक्सट्रैक्ट कर लेंगे by just simply typing X OR gate gate भी हम इसी विंडो से एक्सट्रैक्ट करेंगे। और इस तरह फिर हमने हमारे पास जो जो में हमारे कंपोनेंट्स होंगे वो इस लाइब्रेरी में, इस विंडो में हमारे पास शो होना शुरू हो जाएंगे। तो इस तरह एक सर्किट फिर हमने जनरेट कर लिया, बना लिया, जो कि हमारे पास ये वाला सर्किट था। तो इस सर्किट को जनरेट किया हमने प्रोटियस की विंडो पे और अब हम यहाँ पे अपने रिजल्ट्स देखते हैं। तो क्लास ये मैंने सर्किट जनरेट किया, इसको मैं यहाँ से ए, इसके लेफ़्ट बॉटम कॉर्नर पे जाके मैं प्ले करूँगा तो मेरे पास ये विंडो ओपन होगी। इसमें हम देख सकते हैं कि हमारे पास चारों बिट्स ज़ीरो हैं, यानी A is equal to B है, तो हमारे पास ये वाली जो है वो ऑन हो गई, जिसमें हमें ये बता रहा है कि हमारे पास दोनों बिट्स जो हैं वो ज़ीरो हैं। ये हमारे पास ए हैं, ये A zero, A one, B zero and B one है। इसके साथ साथ हमारे पास अब हम इसको आगे कनेक्ट कर देते हैं। अब हम इसको आगे कनेक्ट कर देते हैं तो हम आ, मैं इसको ए ज़ीरो को ए ज़ीरो को करूँगा वन करेंगे तो हमारे पास इट मीन्स कि A is greater than B है। इसी तरह अब हम बी वन को भी वन करेंगे तो हमारे पास बी वन वन है, ए ज़ीरो वन है, तो हमारे पास बी इज़ ग्रेटर. अब इसको मैं अगर यहाँ से इसको भी वन कर देता हूँ तो हमारे पास A is greater than B हो गया, जिसमें एक दोनों ऑन है और बी एक ऑन है। इसी तरह अगर मैं इसको भी वन कर दूँ तो हमारे पास A is equal to B आ जाएगा। तो क्लास इस तरह हमारे पास एक जो है वो सिस्टम जनरेट कर जाता है, जिसमें हम हाँ हम एक सिस्टम को इस तरह जनरेट करवा लेंगे कि एक हमारे पास टू बिट मैग्नीट्यूड कंपैरेटर जो है वो कंस्ट्रक्ट हो गया। इसी तरह अब इसको मैं अगर यहाँ से इसको ऑफ करेंगे तो हमारे पास A is less than B हो गया, जिसमें ए वन ऑफ है और बी हमारे पास वन है, बी की वैल्यू ज़्यादा है, तो इस तरह वो हमारे पास ये वाला A is less than B जो सबसे लास्ट हमारा ऑप्शन था वो क्लियर हो जाएगा। इस तरह अगर हम इसको करें तो हमारे पास दोनों वन है, ए ज़ीरो भी वन है और बी ज़ीरो भी वन है, तो हमारे पास यहाँ पे इक्वल टू वाला ऑप्शन भी आ जाएगा। तो इस तरह हमने ये एक चीज़ जो है वो डिसाइड कर ली, एक कंस्ट्रक्ट कर लिया। हमने टू बिट कंपैरेटर जो है with the help of these equations जो कि हमारे पास मैथमेटिकली सॉल्व होके आई, उनसे हमने टू बिट कंपैरेटर की जो एक मैग्नीट्यूड कंपैरेटर है वो कंस्ट्रक्ट कर लिया इस वीडियो। Thank you class.